चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि आगे आने वाली जानकारियां भी आपको मिलती रहें।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल MeditopTv में। आज हम आपको बताएंगे कि सर में चोट लगने पर पट्टी बांधने का सही तरीका क्या है। चलिए शुरू करते हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं कि पट्टी पकड़ने का सही तरीका क्या होता है। पट्टी पकड़ने का सही तरीका ये है, कुछ लोग ऐसे पकड़ते हैं जो गलत है। पट्टी को हमेशा ऐसे पकड़ें, पट्टी बांधने में आसानी होगी। अगर चोट माथे के सामने वाले एरिए में है, यानी इस एरिए में, तो हम चार इंची या दो इंची की पट्टी भी ले सकते हैं। कोई बच्चा हो तो दो इंची की पट्टी बांध सकते हैं, एडल्ट पेशेंट है तो हम छः इंची की पट्टी बांध सकते हैं इस एरिया में। अगर चोट इस तरफ है तो अगर हम यहाँ से पट्टी बांधेंगे तो जाहिर सी बात है हम यहाँ पे कवर नहीं कर पाएंगे। उसको बांधने का दूसरा तरीका है, वो हम आगे बताएंगे। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस एरिया में हम पट्टी कैसे बांधते हैं। पट्टी पकड़ने का तरीका यही रहेगा, कोई भी कॉटन गोज पीस लगाना है इसी तरीके से। यहाँ पे चोट है तो यहाँ पे लगाना है, यहाँ पे है तो यहाँ पे लगाना है, पीछे है तो यहाँ पे लगाना है। ध्यान रहे गोज पीस लें, उसमें दवाई जो भी मेडिसिन हो वो लगाएं, और उसके बाद कोई भी कॉटन अच्छे से स्टेराइल कॉटन लगाएं ताकि सॉफ्ट रहे वहाँ पे। और फिर पट्टी बांधने का यही तरीका रहेगा, इस तरीके से, इस तरीके से बांधना है। चार इंच की bandage से हम ये बांध रहे हैं, आप देख सकते हैं इस तरीके से। टाइट नहीं होनी चाहिए, लूज भी नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल रखना है। उसके बाद कोई भी माइक्रोपोर से यहाँ पे चिपका देना है। अब आपको बताते हैं कि ऊपर वाली चोट में हम पट्टी कैसे बांधते हैं। मान लीजिए यहाँ पे चोट है, यहाँ पे है या पीछे है, तो उसमें पट्टी कैसे बांधनी है। वही तरीका है, गोज पीस को कॉटन के साथ ऐसे रख देना है। इसके लिए आपको छः इंची पट्टी लेनी है अगर एडल्ट पेशेंट है। बच्चा है तो आप चार इंची ले सकते हैं। उसके लिए ये तरीका है, देखिए ऐसे लगाया, यहाँ से किसी की मदद से आपको पकड़वाना है, इस साइड से भी पकड़वाना है। अब पीछे लेंगे इस तरीके से, एक राउंड ऐसे घुमाया और अब इसके नीचे से निकालना है। कान दबेगा स्टार्टिंग में, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरीके से इस इधर साइड से भी ऐसे ही निकालना है, टाइट नहीं करना है, लूज भी नहीं छोड़ना है। आप चाहें तो यहीं पे बांध सकते हैं, आप चाहें तो पूरा सर भी कवर कर सकते हैं ऐसे, इस तरीके से कवर कर देना है। ऐसे बांधने के बाद इनको दबा देना है, अंदर की तरफ मोड़ के दबा देना है। कान भी निकल गया है, आप देख सकते हैं, ऐसे दबा दिया है। और इसमें भी आप माइक्रोपोर लगा सकते हैं ताकि पट्टी लूज ना हो। ये देखिए, चारों तरफ से दिखा। ये सर की पट्टी बांधने का सबसे अच्छा तरीका है। इससे ना तो पट्टी लूज होगी, अगर आप इस तरीके से पट्टी ट्राई करेंगे ऊपर की तरफ तो वो निकल जाएगी, जो सही तरीका नहीं है। ऊपर की तरफ चोट का ये बेस्ट तरीका है, इसी को ही आजमाएं।